अस्सलाम वालेकुम this is Bilal from Get Information. आज हम डिस्कस करेंगे ecosystem. The relation of living organisms with non living things in an environment is called ecosystem. Living organisms अपने environment की नॉन लिविंग थिंग्स के साथ मिलकर एक ecosystem बनाते हैं, एक माहौलियाती निज़ाम बनाते हैं। इसकी हम फर्दर दो एग्जांपल्स देख लेते हैं ताकि आपको मज़ीद समझ आ जाए। एग्जांपल वन है फॉरेस्ट ecosystem. अब फॉरेस्ट ecosystem में लिविंग थिंग्स में जंगली जानवर आ जाएंगे, पौधे आ जाएंगे और नॉन लिविंग थिंग्स में नहरें आ जाएंगी, पत्थर आ जाएंगे, ज़मीन आ जाएगी। ये सब चीज़ें मिलकर एक फॉरेस्ट ecosystem बनाते हैं। और सेकंड एग्जांपल है एक्वेटिक ecosystem. Aquatic ecosystem में लिविंग ऑर्गेनिजम्स में मछलियाँ आ जाएंगी, कछुए आ जाएंगे, पौधे आ जाएंगे और नॉन लिविंग थिंग्स में पानी आ जाएगा, मट्टी आ जाएगी। ये सब कंपोनेंट्स मिलकर एक एक्वेटिक ecosystem बनाते हैं और हर जानदार अपने ही ecosystem में सरवाइव कर सकता है, ज़िंदा रह सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप मछली फॉरेस्ट ecosystem में ज़िंदा नहीं रह सकती क्योंकि मछली ज़मीन पर सांस नहीं ले सकती, और शेर, भालू, चीता ये पानी में सांस नहीं ले सकते, ये एक्वेटिक ecosystem में सरवाइव नहीं कर सकते। मुख्तलिफ़ इकोसिस्टम्स के जानदार अपने ecosystem में सरवाइव कर सकते हैं और हर ecosystem के जानदार और बेजान चीज़ें मिलकर उस एरिया का ecosystem बनाते हैं। मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप मज़ीद आने वाली वीडियोस से आगाह रहें। शुक्रिया।